हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel DK general studies में। दोस्तों, आप सभी के लिए छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती का मैं क्लास लेकर आया हूं, जो कि बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का यह क्लास है और यह दूसरे नंबर का क्लास है। इससे पहले मैंने यहाँ पर एक क्लास करवा रखा हूँ, तो आपने अगर नहीं देखे होंगे तो नीचे आपको शिक्षक भर्ती का क्लास मिल जाएगा, आप जाकर ज़रूर देखिए। और जो भी शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं वह चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल घंटी के जो ऑल बटन होता है उसको भी ऑल पर सेट कर कर रखे रहिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुँचे। दोस्तों, इस चैनल में अब आपको कंटिन्यू शिक्षक भर्ती का क्लास देखने को मिलेगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए, साथ ही साथ आपको जो भी दोस्त तैयारी कर रहे हो तक वीडियो शेयर जरूर करिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर लिंक नीचे दिया हुआ है, उसको भी जरूर से ज्वाइन करिए। तो आइए, सबसे पहला जो प्रश्न है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम में आने लायक, वर्ग दो और वर्ग यहाँ पर तीन की जो भर्ती होनी है, लगभग बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों के लिए भर्ती विज्ञापन जल्द ही जारी होने वाली है, तो आप अभी से तैयारी चालू कर दीजिए और काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा यह प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, दल शिक्षण में विकसित करने के सामर्थ्य है, तो सर्वाधिक जो उपयुक्त विकल्प जो दिया है उसका चयन करना है। दल शिक्षण में विकसित करने के सामर्थ्य है, चार ऑप्शन है, प्रतिस्पर्धा की भावना, सहयोग, एक दूसरे के शिक्षण को परिपूर्ण करने की आदत या एक दूसरे के शिक्षण की कमियों को चिन्हांकित करना। तो इसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, एक दूसरे के शिक्षण को परिपूर्ण करने की जो आदत है, दल शिक्षण में विकसित करने की जो सामर्थ्य होती है, इसका सही आंसर ए हो जाएगा, ए सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यहाँ पर दूसरा नंबर क्वेश्चन है, विद्यार्थी कथा कथा कक्ष में स्वतंत्रता पूर्वक अंतःक्रिया करेंगे यदि सही भौतिक सुविधाएं हों, कड़ा अनुशासन हो, प्रजातांत्रिक वातावरण हो या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, प्रजातांत्रिक वातावरण हो तो विद्यार्थी कथा कथा कक्ष में स्वतंत्रता पूर्वक अंतःक्रिया करेंगे। अगला प्रश्न है, कार्य जो आरंभ करने, जारी रखने व नियमित करने की प्रक्रिया को हम खाली स्थान कहेंगे, तो अधिगम, अभिप्रेरणा, आदत या परिपक्वता कहेंगे। तो थर्ड का करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, अभिप्रेरणा। जो कार्य को आरंभ करने, जारी रखने व नियमित करने की प्रक्रिया को हम अभिप्रेरणा कहेंगे। अगला प्रश्न है चौथा नंबर, यहाँ पर आंतरिक कक्षा कक्ष कारक जो अधिगम को प्रभावित करता है, तो रुचि, अभिप्रेरणा या मानसिक थकान। तो इसका सही आंसर उपयुक्त तो सभी हो जाएगा। जो आंतरिक कक्षा कक्ष कारक को अधिगम को प्रभावित करती है, ये सभी हो जाएगा। अगला है, बाल्यावस्था में सृजनात्मक की अभिव्यक्ति किस स्वरूप में किया जा सकता है? तो नाटकीय खेल द्वारा, रचनात्मक खेल द्वारा, हास्य भाव द्वारा या उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी के द्वारा यह अभिव्यक्ति की जा सकती है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, बुद्धि के द्वितत्व सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति की बुद्धि का विशिष्ट तत्व अथवा एस तत्व जो होता है तो यहाँ पर जन्मजात होता है, अर्जित किया जा सकता है, सभी बुद्धिमान व्यक्तियों में समान रूप से पाया जाता है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका सिक्स का बी हो जाएगा, अर्जित किया जा सकता है बुद्धि के द्वितत्व सिद्धांत के अनुसार। अगला है सातवां नंबर, बच्चों में पिछड़ेपन का कारण खालिस्तान हो सकता है, तो दृष्टि दोष, निर्धनता, दोषपूर्ण पाठ्यक्रम या उपयुक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी बच्चों में पिछड़ेपन का कारण हो सकता है। अगला प्रश्न है, एक शिक्षक, आठवां नंबर है, एक शिक्षक पाठ पढ़ाने से पहले बच्चों से प्रश्न पूछकर उनमें रुचि और जिज्ञासा उत्पन्न करता है, यह किस नियम का उपयोग किया गया है या किया जाता है? तो प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम या समानता का नियम। तो आठ का सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, तत्परता का नियम ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है नौवां नंबर, चित्र पूर्णता परीक्षा एवं को ब्लॉक डिजाइन परीक्षा बालक के खाली स्थान को जानने के लिए उपयोग किया जाता है, रुचि, अभिक्षमता, बुद्धि या अभिवृत्ति। तो नौ का जो सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, बुद्धि हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वह योग्यता जिसके द्वारा नए संबंधों का ज्ञान होता है, इसकी उत्पत्ति में चिंतन के परंपरागत प्रतिमानों से हटकर असाधारण विचार उत्पन्न होते हैं तो उसे कहा जाता है तो अधिगम, सृजनात्मक चिंतन या तर्क। तो यहाँ पर दस का करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, सृजनात्मक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्रकृति एवं पोषण संकेत करते हैं तो आंतरिक एवं बाह्य वातावरण, स्वभाव एवं चरित्र, बाह्य लक्षण एवं स्वभाव, वंशक्रम एवं वातावरण। तो प्रकृति एवं पोषण जो संकेत करते हैं तो इसका सही आंसर यहाँ पर वंशक्रम और वातावरण हो जाएगा। अगला है, स्मृति स्तर पर प्राप्त तथ्यों एवं सूचनाओं के आधार पर नवीन नियम एवं सिद्धांतों को विकसित करना कहलाता है तो सामान्यीकरण, आत्मसत्करण, अनुप्रयोग या सहचर्य। तो इसका सही आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, सामान्यीकरण होता है। अगला प्रश्न है तेरहवां नंबर, एक बच्चा शव एवं वास तथा न्यूक्लियर एवं अनन्यूक्लियर में विभेद नहीं कर सक पाता, वह निम्न से पीड़ित है। तो डिसलेक्सिया, शब्द उछलने का विकार, डिसलेक्सिया या डिस्मास्फेमिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, डिसलेक्सिया से पीड़ित जो बच्चे हैं सेव को वास कहते हैं।
और न्यूक्लियर को यहाँ पर अनक्लियर में भेद नहीं कर पाता, वह निम्न से पीड़ित है, तो यहाँ पर डिसलेक्सिया। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई विद्यार्थी प्रश्न पत्र के किसी प्रश्न के संबंध में पूछताछ करना चाहता है तब आप मुद्रण त्रुटि को स्पष्ट कर देंगे, आप संबंधित विषय शिक्षक को सूचित करेंगे, आप उसे तब तक प्रतीक्षा करने की सलाह देंगे जब तक त्रुटि सुधार निर्धारित न हो जाए, उग्र होकर कहेंगे कि उसे जैसा समझ में आता है वैसा करे। तो इसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, आप उसे तब तक प्रतीक्षा करने की सलाह देंगे जब तक त्रुटि सुधार न हो जाए। अगला है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, किसी विद्यार्थी के अवांछित व्यवहार को सुधारने के लिए सर्वाधिक प्रभावी विधि है विद्यार्थी को दंडित करना, उसके पालक को सूचित करना, अवांछित व्यवहार के कारण का पता लगाकर ठीक करना, ध्यान न देना, उपेक्षा करना। तो पंद्रह का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, अवांछित व्यवहार के कारणों का पता लगाकर ठीक करना, उसके अवांछित व्यवहार को सुधारने का सर्वाधिक जो प्रभावी विधि है यही होगा। अगला है सोलहवां नंबर, प्रोजेक्ट विधि से संबंधित कौन सा कथन सही है? तो अनुभव द्वारा सीखना, शिक्षक एक सुविधाता के रूप में है, समस्या समाधान, उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से खुली पुस्तक परीक्षा प्रणाली का सर्वाधिक महत्वपूर्ण लक्षण है। तो यह विद्यार्थियों को गंभीर होने में मदद करता है, यह कक्षा में उपस्थिति को सुधारने में मदद करता है, यह विद्यार्थियों में परीक्षा के प्रति दुश्चिंता को कम करता है, यह विद्यार्थियों को सोचने के लिए बाध्य करता है। तो उसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, यह विद्यार्थियों को सोचने के लिए बाध्य करता है। अगला प्रश्न है, अधिगम के लिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक आवश्यक है। अधिगम के लिए निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक आवश्यक है? तो उत्तम पालक बालक संबंध, उच्च बुद्धिमत्ता, उत्तम विद्यालय वातावरण या सीखने की इच्छा। तो इसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, सीखने की इच्छा इसका सही आंसर है। अगला है, यदि किताब पढ़ने पर किसी बालक को प्रसन्नता होती है तो यह बाह्य अभिप्रेरणा है, आंतरिक अभिप्रेरणा, प्रशंसा प्राप्ति के लिए उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, आंतरिक अभिप्रेरणा इसका सही आंसर है। अगला है बीसवां नंबर क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक जरूर करिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के कार्य को एकत्रित कर पढ़ने के उपरांत अपने अगले पाठ को विद्यार्थियों की आवश्यकता के अनुरूप समायोजित करता है, वह करता है। तो अधिगम का आकलन है, अधिगम के जैसा आकलन, अधिगम के लिए आकलन या अधिगम पर आकलन। तो इसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, अधिगम के लिए आकलन करना इसका सही आंसर है। अगला है इक्कीसवां नंबर, जब शिक्षक बच्चों के समूह का एक अभिन्न अंग बनकर उसके व्यवहार की जानकारी लेता है तो यह खाली स्थान का उदाहरण है। तो अनौपचारिक निरीक्षण, असहभागी निरीक्षण, औपचारिक निरीक्षण या सहभागी निरीक्षण। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा सहभागी निरीक्षण। अगला प्रश्न है, कोई भी बालक जिसका व्यवहार सामान्य सामाजिक व्यवहार से इतना भिन्न हो जाए कि उसे समाज विरोधी कहा जा सके, खाली स्थान है, मंदबुद्धि बालक, बाल अपराधी, पिछड़ा बालक, इनमें से कौन है? तो बाल अपराधी बालक हो जाएगा, इसका सही आंसर बी हो जाएगा। अगला, इनमें से कौन सा प्रमस्तिष्क पक्षाघात का प्रकार नहीं है? तो मस्तिष्क स्तंभ, मांसपेशी, यहाँ पर डायस्ट्रोफी, एथीटोसिस या एक्टासिया। तो इसका सही आंसर यहाँ पर एटाक्सिया हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है यहाँ पर चौबीसवां नंबर, कौन सा कारक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया से संबंधित नहीं है? चार कारण दिया है, तो यहाँ पर सबसे पहला जो है नवीन ज्ञान को पूर्व ज्ञान से जोड़ना, अभ्यास कार्य तथा दोहराने की व्यवस्था, विषय वस्तु की प्रकृति या पुनर्बलन की व्यवस्था। तो उसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, विषय वस्तु की प्रकृति, इसका करेक्ट आंसर। अगला है अस्वाभाविक उत्तेजक के प्रति स्वाभाविक उत्तेजक के समान अनुक्रिया करना सीखना ही अधिगम है। यह कथन किस अधिगम सिद्धांत पर आधारित है? प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, परंपरागत अनुबंध अनुक्रिया का सिद्धांत, सक्रिय अनुबंध अनुक्रिया का सिद्धांत या अधिगम का क्षेत्र सिद्धांत। तो उसका सही आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, परंपरागत अनुबंध अनुक्रिया का सिद्धांत इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छब्बीसवां नंबर है, छिपी हुई वस्तुएं ढूंढ निकालना इस बात का संकेत है कि शिशु निम्नलिखित में से किस संज्ञानात्मक कार्य में दक्षता प्राप्त करने लगा है? तो सभिप्राय व्यवहार, वस्तु स्थायित्व, समस्या समाधान या प्रयोग करना। तो इसका सही आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, वस्तु स्थायित्व। अगला प्रश्न है, बालकों की विभिन्नताओं के चाहे जो भी कारण हो, वास्तविकता यह है कि विद्यालय को विभिन्न पाठ्यक्रमों के द्वारा उनका सामना करना चाहिए। यह परिभाषा है स्किनर, मोर्स एवं बिंगो, क्रो एवं क्रो, गरिसन व अन्य। तो इसका सही आंसर यहाँ पर ये हो जाएगा, स्किनर के द्वारा यह परिभाषा दी गई थी। अगला है, सीखने का अर्थ है आदतों का अर्जन, ज्ञान का अर्जन, अभिवृत्तियों का अर्जन, उपयुक्त सभी। तो सीखने का अर्थ सभी हो जाएगा, आदतों का अर्जन, ज्ञान का अर्जन या अभिवृत्तियों का अर्जन। अगला प्रश्न है, धारा प्रवाहित विस्तार, मौलिकता एवं लचीलापन इत्यादि घटक संबंधित हैं प्रतिभा, प्रतिभा गुण, अपसारी चिंतन या त्वरण। तो इसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, अपसारी चिंतन इसका करेक्ट आंसर है। अगला थर्टी नंबर क्वेश्चन है, निम्नांकित में से मूल्यांकन को प्रदर्शित करता है। तो राम ने दो सौ में पैंतालीस अंक प्राप्त किए, मोहन ने अंग्रेजी में अड़तीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए, श्याम ने अंतिम परीक्षा में प्रथम श्रेणी प्राप्त की, उपयुक्त में से सभी। तो मूल्यांकन को कौन प्रदर्शित करता है? तो थर्टी का करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, सभी एक तरह से यहाँ पर मूल्यांकन है, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। दोस्तों आप सभी के लिए बाल विकास से तीस प्रश्न काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपके शिक्षक भर्ती में यह काम आएगा, जरूरी है कि आप अच्छे से तैयारी करिए और जल्द ही इसकी वैकेंसी आने वाली है। आरक्षण के नाम से थोड़ा सा डिले हो रहा है और साथ ही साथ जैसे ही टेट का रिजल्ट जारी हो जाएगा तत्काल यहाँ पर वैकेंसी आउट हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आया। चैनल में बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, निःशुल्क आपको एक क्लास यहाँ पर कंटिन्यू आते रहेगा। चलिए दोस्तों, धन्यवाद।